स्वागत है आप सभी का gs magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 21,391 बिहार_पुलिस के इस परीक्षा को टारगेट करते हुए हम लोग इस सेशन के माध्यम से डेली आपके बिहार_पुलिस परीक्षा के सिलेबस पे आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। और जो फर्स्ट अक्टूबर यानी कि एक अक्टूबर को एग्जाम हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट में प्रश्न पूछने का जो लेवल था वही लेवल को बेस बना करके हम लोग लगातार इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, जिससे आपके एग्जाम में एक एक प्रश्न इस सेशन से आए। और आप सभी जानते हैं जो लोग ईमानदारी पूर्वक इस सेशन से जुड़े होंगे और अभी तक जितना हम सेशन को सॉल्व कराए हैं, यानी कि सेशन में जितना प्रश्न सॉल्व कराए हैं, अधिकतर प्रश्न एक अक्टूबर को आपके एग्जाम यानी कि सेशन से ही आया था आपकी परीक्षा में। तो आपके लिए यह सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस सेशन की शुरुआत हम लोग ज्योग्राफी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ हम लोग शुरू करेंगे, जिसमें आपको दिख रहा होगा कि प्रश्न का डिस्कशन भी ज़बरदस्त दिया गया है। तो आप सभी लोग इस सेशन से जुड़ के रहिए, सेशन को पूरा अटेंड कीजिए, जिससे आपका प्रश्न पूरा सॉल्व हो और आपके दिमाग में हर एक प्रश्न का आंसर नाचता रहे। ठीक है, तो आइए आज के सेशन को शुरू करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो बिहार_पुलिस से संबंधित इस चैनल पर लाया जाए तो यूट्यूब के द्वारा वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे प्राप्त हो और आप आसानी से उस वीडियो को देख सके। ठीक है, ठीक है, देखिए पहला प्रश्न है आपका, पाक जलडमरू मध्य तथा मन्नार की खाड़ी के द्वारा निर्मित संकरे समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग होता है? देखिए यह प्रश्न काफी बार बिहार_पुलिस और बिहार दरोगा के एग्जाम में पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, यानी कि श्रीलंका। जब आप लोग देखिए डिस्कशन को पढ़िएगा तो डिस्कशन में भी ऑप्शन नंबर सी बताया गया है आपके पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब कि पाक जलडमरू मध्य तथा मन्नार की खाड़ी के द्वारा निर्मित संकरे समुद्री जलमार्ग के कारण श्रीलंका क्या होता है, भारत से अलग होता है। देखिए प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है इस सेशन के, और इस सेशन का pdf मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहां से एक बार आप लोग प्रत्येक प्रश्न का डिस्कशन अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है दो नंबर देख लीजिए, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप कहाँ स्थित है? ध्यान रखिएगा बैरन द्वीप का अगर बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर ए आपके दो नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, और डिस्कशन देखिए कितना जबरदस्त दिया गया है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित है, जो बंगाल की खाड़ी में स्थित अंडमान निकोबार द्वीप समूह का ही ये क्या है, भाग है। इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा दो के लिए सही जवाब, ध्यान रखिएगा।
अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए तीन नंबर, रायसीना पहाड़ी कहाँ स्थित है? रायसीना पहाड़ी कहाँ स्थित है आपसे प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जहां राष्ट्रपति क्या है भवन स्थित है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीन नंबर प्रश्न का सही जवाब। और जब आप इसको पढ़िएगा डिस्कशन के माध्यम से तो देखिए रायसीना पहाड़ी दिल्ली में स्थित है जिस पर राष्ट्रपति भवन स्थित है, ठीक है। और देखिए यह अरावली पर्वत श्रृंखला का विस्तार है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब तीन नंबर का क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए। देखिए चार नंबर, डेक्कन पास निम्नलिखित में से किसके मध्य स्थित है? ऑप्शन देख लीजिए आप लोग। चार नंबर प्रश्न का ऑप्शन आपके सामने है और उत्तर भी सामने है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दक्षिणी और लिटिल अंडमान आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। डिस्कशन को एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा जिससे क्लास का टाइमिंग बच जाएगा, तो ज्यादा मैं प्रश्न आपको सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न है, केरल की शांत घाटी के संबंध में कथन की पहचान कीजिए। बताइए कौन सा कथन सही है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, जहां पादपों तथा प्रजातियों की दुर्लभ प्रजातियां हैं। पांच नंबर प्रश्न का सही जवाब यानी कि सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। और देखिए डिस्कशन काफी इंपॉर्टेंट है, एक बार आप जरूर पढ़िएगा, मैं बार बार कह रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए छह नंबर, नल्ला मलाई पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? बताइए किस राज्य में स्थित है? तो ध्यान रखिएगा छह के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश हो जाएगा। आंध्र प्रदेश आपका प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए सात नंबर, देशों के निम्नलिखित समूह में से किसके साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमाएं लगती है? तो ध्यान रखिएगा भूटान के साथ लगता है, चीन के साथ लगता है, म्यांमार के साथ लगता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी को देखिए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। और जब इसके डिस्कशन को आप पढ़िएगा तो देखिए अरुणाचल प्रदेश की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में हुई थी और इसकी राजधानी देख लीजिए ईटानगर, ठीक है। ईटानगर आप लोग ध्यान रखिएगा। अरुणाचल प्रदेश असम और नागालैंड से भी, मतलब असम और नागालैंड के साथ भी सीमा साझा करता है। ऑप्शन नंबर सी होगा सात के लिए सही जवाब। तो आज के इस क्लास का कुछ टॉप महत्वपूर्ण सात प्रश्न था ज्योग्राफी से, जो हमेशा आपके एग्जाम में पूछा जाता है। कल पुनः हम जब क्लास शुरू करेंगे तो इससे आगे हम लोग आठ से आगे महत्वपूर्ण सात प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। यानी कि अब आपका क्लास शुरू होने से पहले हम लोग कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सब्जेक्ट वाइज सॉल्व करने का काम करेंगे, ठीक है। तो अब आपका प्रैक्टिस सेट का प्रश्न शुरू होगा। प्रश्न पहला है, देख लीजिए, हिमालय किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? बताइए हिमालय किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए वलित पर्वत, ठीक है।
अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए दो नंबर, भारत की सबसे प्राचीन पर्वतमाला कौन है? सबसे प्राचीन पर्वतमाला आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा अरावली आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, ठीक है। और इससे संबंधित राज्य आप लोग ध्यान रखिएगा प्रमुख रूप से राजस्थान को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है तीन नंबर, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी कहाँ में स्थित है? बताइए कहाँ में स्थित है? तो ध्यान रखिएगा पीर पंजाल पर्वत श्रेणी option number C Jammu Kashmir आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, सिपकिला दर्रा कहाँ में स्थित है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। और हिमाचल प्रदेश का दर्रा याद रखने का ट्रिक है शराब, आप लोग ध्यान रखिएगा, शराब आप लोग ध्यान रखिएगा, स से शिपकिला हो जाएगा, र से रोहतांग और ब से बाड़ा लाचपा दर्रा, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा चार के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है पांच नंबर, लिपू लेख दर्रा कहाँ में स्थित है? तो देखिए लिपू लेख दर्रा का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर ए को उत्तराखंड, उत्तराखंड आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न है देख लीजिए छह नंबर, थालघाट दर्रा किसे जोड़ता है? ध्यान रखिएगा ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नासिक को मुंबई से जोड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा छह के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न देखिए कल के भी सेशन में था, कार्डमम की पहाड़ियाँ कहाँ में स्थित है? कार्डमम की पहाड़ियाँ केरल में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा सात के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए, देखिए आठ नंबर प्रश्न है, भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी का है? बताइए किस नदी का है? देखिए यह प्रश्न बिहार दरोगा और पुलिस में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा हुगली नदी, हुगली नदी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है नौ नंबर देख लीजिए, बोमडिल्ला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? बोमडिल्ला दर्रा ध्यान रखिएगा Arunachal Pradesh, option number C होगा नौ के लिए सही जवाब, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए दस नंबर, सेवराई की पहाड़ियाँ कहाँ में स्थित है? सेवराई की पहाड़ियाँ, देखिए सेवराई की पहाड़ी का बात किया जाए तो तमिलनाडु में स्थित है। जो लोग भी दस के लिए सही जवाब ऑप्शन बी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में कहा जाता है, काफी बार इसे बता भी चुके हैं, सागर माथा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सागर माथा, ऑप्शन नंबर सी होगा ग्यारह के लिए सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न है बारह नंबर, कोडाईकनाल पर्वत नगर कहाँ पर स्थित है? तो ध्यान रखिएगा यह पर्वत नगर ऑप्शन नंबर बी पालनी पहाड़ी पर स्थित है। पालनी पहाड़ी ऑप्शन नंबर बी आपके बारह के लिए सही जवाब होगा। तेरह नंबर प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में क्या कहा जाता है? देखिए माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में चोंगो लुंगमा कहा जाता है, चोमोलुंगमा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, अभी बताए हुए हैं ट्रिक के माध्यम से, रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश में स्थित है। शराब को याद कीजिए, यानी कि रा से क्या हो जाएगा, रोहतांग, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगले प्रश्न को देखिए, यहाँ पर पूछा गया प्रश्न है, बिहार_पुलिस मद्य निषेध में भारत का रूर किसे कहा जाता है, यानी कि रूर प्रदेश किसे कहा जाता है? तो छोटा नागपुर पठार को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, देखिए यरलुंग जंगबो के नाम से तिब्बत में किस नदी को जाना जाता है? ऑप्शन देख लीजिए आप लोग। देखिए सोलह नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन आपके सामने है, ध्यान रखिएगा ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। सत्रह नंबर प्रश्न है, गिरनार की पहाड़ियाँ कहाँ में स्थित है? तो गिरनार की पहाड़ी का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा गुजरात में स्थित है, गुजरात, ऑप्शन नंबर डी होगा सत्रह के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है अठारह नंबर, जैविक मरुस्थल के नाम से किसे जाना जाता है? जैविक मरुस्थल का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा दामोदर नदी, दामोदर नदी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न उन्नीस नंबर को सॉल्व कीजिए, नाम नामचा बारवा चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? यानी कि नामचा बरवा चोटी के बारे में आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा नामचा बरवा चोटी ऑप्शन नंबर ए अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है बीस नंबर, पंचमढ़ी पर्यटक स्थल किस पहाड़ी पर स्थित है? बताइए किस पहाड़ी पर स्थित है। और कल के भी सेशन में डिस्कशन में हम इस प्रश्न को बताए थे, सतपुड़ा पहाड़ी में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश के तट को क्या कहते हैं? ध्यान रखिएगा तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश के तट को यानी कि कोरोमंडल तट कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी होगा इक्कीस के लिए सही जवाब। बाईस नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिए, खुला नाला के नाम से किसे जाना जाता है? ध्यान रखिएगा यमुना नदी को खुला नाला कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है तेईस नंबर, सबसे बड़ा नदी बेसिन है, सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन है? तो ध्यान रखिएगा सबसे बड़ा नदी बेसिन गंगा को ध्यान रखिएगा, यानी कि तेईस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न है आपका चौबीस नंबर, पर्वतीय नगर ऊंटी किस पहाड़ी पर स्थित है? ध्यान रखिएगा ऊंटी का अगर बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर ए जो लोग भी बता रहे हैं इस प्रश्न का बिल्कुल उनका सही जवाब है नीलगिरी पहाड़ी, ठीक है, नीलगिरी पहाड़ी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका पच्चीस नंबर है, देख लीजिए, भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? ध्यान रखिएगा केटू की ऊंचाई पूछे तो छियासी सौ ग्यारह मीटर आप लोग बता दीजिएगा, और ध्यान रखिएगा यह काराकोरम में स्थित है, ठीक है, काराकोरम आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? देखिए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग option number C Anamudi, Anamudi आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा इसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी होगा 26 के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है 27 नंबर, गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन है? गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी आप लोग ध्यान रखिएगा, कल के सेशन में गंगा नदी की लंबाई बताए थे और इसे राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया डेट भी बताए थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यानी कि यमुना आपके प्रश्न का सही जवाब होगा 27 नंबर प्रश्न के लिए ध्यान रखिएगा, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। अगला प्रश्न है, गारो खासी एवं जयंतिया पहाड़ी कहाँ स्थित है? मेघालय में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 29 नंबर प्रश्न है, लूनी नदी कहाँ में गिरती या विलीन होती है? देखिए लूनी नदी का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ध्यान रखिएगा यह लूनी नदी अरावली पर्वत से निकलती है, ठीक है, यानी कि अरावली पर्वत के नागा पहाड़ी से निकलती है। और ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि यह कच्छ के रण में विलीन हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी होगा 29 के लिए सही जवाब। 30 नंबर प्रश्न है आपका, खैबर दर्रा किसके बीच स्थित है? खैबर दर्रा का अगर बात किया जाए तो देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है 31 नंबर, अरावली किस प्रकार के पर्वत है? देखिए अरावली का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा अपशिष्ट पर्वत है, ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न को सॉल्व कीजिए 32 नंबर, दक्षिण सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कौन है? ध्यान रखिएगा दक्षिणी सह्याद्री पूछा गया है तो कुद्रेमुख का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, ठीक है। 33 नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिए, प्रायद्वीपीय पठार किसका भाग है? देखिए प्रायद्वीपीय पठार का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा गोंडवाना लैंड का भाग है, ऑप्शन नंबर बी होगा 33 के लिए सही जवाब। 34 नंबर प्रश्न है, गुजरात से गोवा तक का तटीय क्षेत्र कहलाता है। गुजरात से गोवा तक का तटीय क्षेत्र क्या कहलाता है? तो ध्यान रखिएगा कोंकण तट कहलाता है, कोंकण तट, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न क्या है देखिए यहाँ पर 35 नंबर, भागीरथी एवं अलकनंदा आपस में कहाँ पर आकर मिलती है? बताइए कहाँ पर मिलती है? जो लोग पढ़ लिए हैं उनका रिवीजन अच्छा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा देवप्रयाग, देवप्रयाग आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 36 नंबर, पवन के द्वारा निर्मित मैदान क्या कहलाता है? पवन के द्वारा निर्मित मैदान पेडी प्लेन कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 37 नंबर, सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी पंचमढ़ी को कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है 38 नंबर, महादेव की पहाड़ी कहाँ में स्थित है? मतलब किस राज्य में स्थित है? ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 39 नंबर, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि 8850 मीटर, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 40 नंबर, सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ध्यान रखिएगा सह्याद्री को पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है, पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट का मिलन स्थल कहाँ है? पूछा गया है बिहार दरोगा बिहार पुलिस में यह प्रश्न। नीलगिरी के पहाड़ी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, भारतीय सीमा में भारत की सबसे ऊंची चोटी। भारतीय सीमा में पूछा गया है तो कंचनजंगा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। बयालीस के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए तैंतालीस नंबर, बांग्लादेश में गंगा को क्या कहा जाता है? तो देखिए बांग्लादेश में गंगा का अन्य नाम क्या है? तो पद्मा है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, अरावली की सबसे ऊंची चोटी। अरावली की सबसे ऊंची चोटी आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक गुरु शिखर है। गुरु शिखर आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? बिहार पुलिस में पूछा गया है प्रश्न, सिक्किम आप लोग बता दीजिएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, यह भी बिहार पुलिस में पूछा गया है, फूलों की घाटी चमोली किस राज्य में है? तो देखिए उत्तराखंड में है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को, ठीक है। तो देखिए टॉप महत्वपूर्ण प्रश्न ज्योग्राफी से हम लोग सात सॉल्व किए थे और इस प्रैक्टिस सेट से हम लोगों ने छियालीस प्रश्नों को सॉल्व किया। जब इसको सॉल्व कीजिए जोड़िएगा तो तिरपन प्रश्न होगा। तो आज के इस सेशन में हम लोग महत्वपूर्ण तिरपन प्रश्नों को सॉल्व किए हैं। बताइए आपका स्कोर इसमें कितना हो पाया है, ठीक है। सेशन आपको कैसा लगा कमेंट में बताइए। अच्छा लगा हो सेशन तो ज़रूर सेशन को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्सों के साथ, यानी कि आपके पास अगर कोई स्टडी ग्रुप हो तो उसमें इस सेशन के लिंक को ज़रूर डाल दीजिएगा, ठीक है। और कमेंट में अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, जिससे हमें क्या होता है, प्रत्येक स्टूडेंट पर नज़र रहता है कि किसका स्कोर परसेंट कितना हो पा रहा है, ठीक है। सेशन समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तक के लिए जय हिंद, जय भारत।